नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा हाजिर हूं आप सभी के सामने आपके अपने यूट्यूब चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? आज इस वीडियो में हम बात करेंगे आज के शाम को होने वाले मैच के बारे में, जो है सेकंड क्वालिफायर मैच होने वाला है डीडी और मदुराई के बीच में। डीडी और मदुराई के बीच में जो मैच होने वाला है उसमें कौन जीतेगा, कौन हारेगा, किस प्रकार से मैच का रिजल्ट रहेगा, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। उससे पहले एक महत्वपूर्ण बात दोस्तों मैं यहाँ पर बता देता हूँ। कुछ लोग मेरे वीडियोस का गलत फ़ायदा उठा के टेलीग्राम पर चैनल बना के आप लोगों से पैसा लेने की कोशिश करेंगे। अगर मेरे नाम पर कोई भी आप लोगों से पैसा लेने की कोशिश करे तो प्लीज़ उसे मेरे नाम पर पैसा न दें। अगर आप उन पर ट्रस्ट करते हैं तो उन्हें पैसे दें, मेरे नाम पर किसी को भी पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। मेरा एक ही नंबर है जो आपको डिस्प्ले पे दिखाई देगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। मेरा एक ही नंबर चालू है थ्रू आउट द वीडियोस, मेरा एक ही नंबर है, मैंने कोई नंबर चेंज नहीं किया है। तो अगर आपको कुछ भी बात करनी है इस बारे में, किस कुछ भी पूछना है या जानना है तो आप मुझे इस नंबर पे पूछ सकते हैं, इस नंबर पे बात कर सकते हैं। क्योंकि आ, मैंने देखा है कि कुछ वीडियो टेलीग्राम के चैनल्स हैं जो मेरी वीडियोस को दिखा दिखा के आप लोगों को बता रहे हैं कि मैं ही सेशंस दे रहा हूं या मैं ही कुछ कर रहा हूं। वहां पर ऐसा कुछ भी नहीं है। मेरा जो भी चैनल था मैंने बंद कर दिया है और मेरे नाम से कुछ और चैनल्स चल रहे हैं, तो आप वहाँ पर थोड़ा सा सावधानी रखें। इसके अलावा फ्रेंड्स मैं आज बात करने वाला हूं डीडी और मदुराई के बीच में। डीडी और मदुराई में कौन जीतेगा इसके बारे में आइए बात करते हैं। तो ऑन एन एवरेज जिस प्रकार से मैंने प्रेडिक्शन निकाला है अभी और जो कैलकुलेशंस आ रही है कहीं ना कहीं डीडी थोड़ा सा ज़्यादा आ रहा है, 58% तक डीडी आ रहा है आज विनिंग में आ, कहीं ना कहीं, और 42% तक मदुराई के चांसेस यहाँ पर जीतने के बनते हैं। टॉस बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा और जो भी टीम टॉस जीतेगी वो आई थिंक बॉलिंग करना यहाँ पर ज़्यादा पसंद आज करेगी। हाई स्कोरिंग मैच हो सकता है, चांसेस थोड़े से हैं, बहुत ज़्यादा चांसेस हाई स्कोरिंग मैच के लग नहीं रहे हैं। डिपेंड करता है कि कौन सी टीम टॉस जीत के पहले यहाँ पर बैटिंग करती है और कौन सी टीम बॉलिंग यहाँ पर पहले करती है। इसके अलावा फ्रेंड्स प्लेयर्स की बात ज़रूर करना चाहूँगा आज, क्योंकि मदुराई के टीम में तीन प्लेयर्स हैं और एक जो बहुत इंपॉर्टेंट बात है वो है अरुण कार्तिक। अरुण कार्तिक अगर चलते हैं तो मैच ये थोड़ा सा लंबा जाएगा, थोड़ा सा आगे जाएगा। अरुण कार्तिक अगर आउट हो जाते हैं तो ये फिर ये मैच मदुराई की तरफ से ड्रॉप हो सकता है, ख़त्म हो सकता है, क्योंकि पूरी की पूरी जो टीम है वो अरुण कार्तिक के ऊपर टिकी हुई है। अरुण कार्तिक ने अगर अच्छा नहीं खेला तो यहाँ पर मैच का कॉन्फिडेंस जो है, टीम का कॉन्फिडेंस जो है वो काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाएगा। अरुण कार्तिक के अलावा जगदीश सिंह कौशिक हैं जो थोड़े से यहाँ पर साथ दे सकते हैं। इसके अलावा और कोई ज़्यादा प्लेयर मुझे यहाँ पर दिख नहीं रहे जो इस टीम में थोड़ा सा सपोर्ट करेंगे। Kiran Akash throughout the TNPL में हर बार उनका नाम लेता हूँ। किरण आकाश और राहिल शाह दो ऐसे प्लेयर हैं जो आज भी कुछ ना कुछ यहाँ पर कमाल कर सकते हैं, पर उनके हाथ में पूरा मैच यहाँ पर नहीं है। तो ओवरऑल देखा जाए तो Arun Karthik is the main player. अगर वो एक बार आउट हो जाते हैं तो टीम कहीं ना कहीं ज़्यादा लंबा स्कोर बना नहीं पाएगी और बहुत हद तक यहाँ पर सिमट के रह जाएगी।
डीडी की अगर बात करें तो जहां तक मेरे पास न्यूज़ है, रविचंद्रन अश्विन आज गेम में नहीं है, रविचंद्रन अश्विन अश्विन आज नहीं खेल रहे हैं। इसके अलावा हरि निष्णात का चलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हरि निष्णात और जगदीशन में से कोई भी एक चल गया तो मैच एक तरफा यहाँ पर हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों अगर बात करूँ तो आर सिलम्बरासन का यहाँ पर बहुत बड़ा रोल रहेगा आज के मैच में, क्योंकि रविचंद्रन अश्विन है नहीं, उनके एब्सेंस में आर सिलम्बरासन को मैच की जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी यहाँ पर, और कहीं ना कहीं वो यहाँ पर एक अच्छा गेम यहाँ पर दिखा सकते हैं। तो ऑन एन एवरेज देखा जाए तो कहीं ना कहीं मदुराई के पास तीन प्लेयर अच्छे हैं तो डीडी के पास चार या पांच प्लेयर ज़्यादा अच्छे हैं। तो एवरेज के हिसाब से देखा जाए तो डीडी के प्लेयर्स थोड़े से अच्छे हैं और रविचंद्रन अश्विन के नहीं होने का भी यहाँ पर कहीं ना कहीं फ़ायदा हो सकता है। उनका लक बहुत ज़्यादा अच्छा चल नहीं रहा है, तो बहुत ज़्यादा स्ट्रगल जो हो रहा था उनके कारण मैच में वो शायद यहाँ नहीं देखने को मिलेगा। तो एक स्मूथ मैच यहाँ पर हो सकता है और डीडी अगर थोड़े से कॉन्फिडेंस के यहाँ से यहाँ साथ यहाँ पर खेले, मैदान में उतरे, तो कहीं ना कहीं मैच को थोड़ा सा अच्छा यहाँ पर निकाल के ले जा सकती है। मदुराई के अभी फोर्टी टू परसेंट चांसेस हैं। अगर मदुराई टॉस जीत कर पहले बैटिंग करती है तो उस चांसेस को यहाँ पर बढ़ाने की कोशिश ये ज़रूर करेगी। गेम की बात करता हूं दोस्तों तो जो स्कोर रहेगा, अगर 173 प्लस का स्कोर रहता है तो जो टीम 173 प्लस का स्कोर बनाती है उसके विनिंग परसेंटेज बहुत ज़्यादा अच्छे बन जाएंगे। यहाँ पर 173 प्लस का स्कोर जो रहेगा वो चेस करना बहुत ज़्यादा यहाँ पर मुश्किल रहेगा। देखा जाए तो लो स्कोरिंग मैच दिख रहा है, कहीं ना कहीं 118, 120, 125 मैक्सिमम स्कोर दिख रहा है। ये भी और इजी चेस हो जाएगा, ये कोई बहुत ज़्यादा मेहनत करनी नहीं पड़ेगी चेजिंग टीम को। अगर डीडी पहले बैटिंग कर रहा है तो ये स्कोर थोड़ा सा आगे जाएगा और अगर डीडी बाद में बैटिंग कर रहा है तो चेस आराम से यहाँ पर हो जाएगा। मदुराई के पास बहुत ज़्यादा फेवर है नहीं, अगर मदुराई बाद में बैटिंग करके कहीं ना कहीं मैच को अपने पक्ष में लेने की कोशिश कर सकता है तो ज़रूर करे, अदरवाइज फर्स्ट बैटिंग पे मदुराई को बहुत ज़्यादा चांसेस यहाँ पर अच्छे नहीं दिखते हैं। मैच की अगर बात करूं फ्रेंड्स तो जिस हिसाब से मैच जाएगा, अगर मैं बात करूं ओवर्स की यहाँ पर तो फोर्थ ओवर फर्स्ट बैटिंग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। फोर्थ ओवर में यहाँ पर कुछ न कुछ चेंजेस रह सकते हैं। फोर्थ ओवर के बाद सीधा नाइन्थ ओवर यहाँ पर इंपॉर्टेंट रहेगा और फोर्टीन्थ ओवर यहाँ पर कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट रह सकता है। तो और जो है फर्स्ट बैटिंग जो भी टीम करेगी उसके लिए ये तीन ओवर तीन मैं एक तरह से बोलता हूँ पड़ाव रहेंगे मैच के, यहाँ से मैच ऊपर और नीचे जाने की चांसेस यहाँ पर रह सकते हैं। बाद में बैटिंग करने वाली की टीम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा सेकंड और थर्ड ओवर। सेकंड और थर्ड ओवर में थोड़ी सी पिक्चर यहाँ पर क्लियर हो जाएगी कि मैच किस तरफ से जा रहा है और किस तरफ से नहीं जा रहा है। इसके बाद अगर बात करूं तो सेवेंथ एट्थ ओवर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। यहाँ पर सेवेंथ और एट्थ ओवर में भी कुछ चीज़ें यहाँ पर क्लियर हो जाएगी आपको। इसके अलावा फोर्टीन्थ और फिफ्टीन फिफ्टींथ ओवर बाद वाली बैटिंग के लिए थोड़ा सा यहाँ पर इंपॉर्टेंट रह सकता है।
मैं किसकी तरफ हूँ फ्रेंड्स, तो मैं आज के मैच में फ़िलहाल डीडी की तरफ हूँ, क्योंकि डीडी के चांसेस मुझे थोड़े से ज़्यादा दिख रहे हैं और डीडी का जो लक फैक्टर है वो भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा अच्छा दिख रहा है। सिर्फ एक चीज़ की ज़रूरत है डीडी को यहाँ पर पेशेंस के साथ खेलने की। वो जितना ज़्यादा पेशेंस के साथ यहाँ पर खेलेंगे मैच उतना ज़्यादा अच्छा जाएगा और उनके फेवर में उतना ज़्यादा जाएगा। जहाँ पर भी उन्होंने अपना पेशेंस लूज़ किया वहाँ पर डीडी को थोड़ा सा यहाँ पर दिक्कत का सामना ज़रूर करना पड़ेगा। मदुराई के पास ऑलरेडी अच्छे प्लेयर्स हैं, नो डाउट मदुराई के पास ऐसा बिल्कुल नहीं कि अच्छे प्लेयर्स नहीं है, अच्छे बॉलर्स नहीं है, बट एक कंसिस्टेंसी रखनी पड़ेगी उन्हें। अगर कंसिस्टेंसी रख पाते हैं तो जीतने के चांसेस बना पाएंगे, कंसिस्टेंसी नहीं रख पाते हैं तो बहुत मुश्किल हो जाएगा जीतने के चांसेस बना पाना, क्योंकि अरुण कार्तिक के ऊपर पूरा गेम गेम डिपेंड करेगा, वो कितना लंबा खेलते हैं और कब तक खेलते हैं उसके ऊपर आगे का गेम यहाँ पर डिपेंड करेगा, किस तरह से गेम जाएगा और किस तरह से गेम नहीं जाएगा। फ्रेंड्स, इसके अलावा वीडियो अगर आपको अच्छा लगता हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। और अगर आ, किसी को कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी कंफ्यूजन है, प्लीज़ कॉल मत करिएगा, Whatsapp पे मैसेज करिएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपको रिप्लाई जल, जल्दी से जल्दी कर पाऊँ। इसके अलावा फ्रेंड्स, लाइफ में कोई भी इश्यूज़ हैं, कोई प्रॉब्लम है, कोई समस्या है, कोई सॉल्यूशन कंफ्यूजन है और सॉल्यूशन चाहते हैं तो प्लीज़ मुझसे कंसल्ट कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी सही तरह से मदद कर पाऊँ। इसके अलावा टेलीग्राम के बारे में मैं वापस बोल रहा हूँ, जो लोग मेरे नाम पर पैसा ठगने की कोशिश कर रहे हैं प्लीज़ उन लोगों से सावधान रहिए और उन लोगों से थोड़ा सा दूर रहिए, तो आपको ज़्यादा यहाँ पर लाभ होगा। अदरवाइज़ मेरे नाम पर आप किसी और को पैसा पे कर रहे हैं तो उसमें मेरी कोई भी जिम्मेदारी यहाँ पर नहीं रहेगी। धन्यवाद।